दोस्तों 29 मई 2021 की बाहुबली क्लास में आपका स्वागत है। Current affair की डेली क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों शुरू करते हैं, पहला प्रश्न देखते हैं आपकी स्क्रीन पर ये रहा। हाल ही में भगोड़ा हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी, जो हीरा कारोबारी था, बैंकों से लोन लेके भाग गया था, के खिलाफ इंटरपोल द्वारा येलो नोटिस जारी किया गया और बाद में वो डोमिनिक गणराज्य में वह पकड़ा गया। तो इंटरपोल का जो मुख्यालय है वह कहाँ है? अपन को इंटरपोल का मुख्यालय के बारे में पूछा गया। तो दोस्तों इंटरपोल का मुख्यालय लियोन में है, ठीक है। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? लियोन में। और दोस्तों इंटरपोल क्या है? एक क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पुलिस के बीच समन्वय का काम करती है। मतलब दो अलग अलग देशों की जो पुलिस होती है ना, उनके बीच समन्वय का काम करती है। इंटरपोल उन देशों के बीच समन्वय का काम करता है जो इस संस्था के सदस्य है। अब ये सबकी थोड़ी सहायता करेगा। जो इंटरपोल के सदस्य ने उन्हीं की ये समन्वय का काम करता है। फिलहाल में इंटरपोल में एक सौ बानवे देश हैं और आठ प्रकार के नोटिस जारी करने का अधिकार इंटरपोल को है, जिसमें से एक येलो जो नोटिस है वो भी उसने जारी किया था, है ना। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात का गोल्डन वीज़ा पाने वाला पहला इंडियन एक्टर कौन है? संयुक्त अरब अमीरात में अलग अलग टाइप के वीज़ा वो प्रोवाइड करवाते हैं, तो एक वीज़ा उन्होंने प्रोवाइड करवाया था गोल्डन वीज़ा, तो वो पहले इंडियन एक्टर को मिला है। वो एक्टर कौन है दोस्तों? वह एक्टर है संजय दत्त। संजय दत्त को गोल्डन वीज़ा प्राप्त हुआ है। अब गोल्डन वीज़ा क्या है इसके बारे में देखते हैं। दोस्तों गोल्डन वीज़ा है संयुक्त अरब अमीरात में किसी भी इंसान को 10 साल तक रहने की अनुमति देता है। मतलब गोल्डन वीज़ा के बाद वह इंसान दुबई में यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में 10 साल तक रह सकता है। पहले तो ये ऐसे दिया जाता, लेकिन पहले की यह बिजनेसमैन या इन्वेस्टर जो मतलब वहाँ पे बिजनेस के लिए पैसा इन्वेस्ट करता था उनको दिया जाता था। बीते साल में इसके नियमों में बदलाव कर दिया गया है। इसके बाद इसको डॉक्टर्स को भी दे सकते हैं, प्रोफेशनल्स, कोई प्रोफेशनल व्यक्ति है, वैज्ञानिक हो और ख़ास लोगों को भी दिया जा सकता है। इन्हीं खास लोगों में संजय दत्त को ये वीज़ा दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। बशर अल असद किस देश के लगातार चौथी बार राष्ट्रपति चुने गए? मतलब बशर अल असद एक व्यक्ति है जो चौथी बार राष्ट्रपति चुना गया है किस देश का? दोस्तों यह है सीरिया के ये राष्ट्रपति चुने गए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। 20 मई 2021 को किसे एनी अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड 2020 से सम्मानित किया? 28 मई 2021 को जो है किसे मतलब किस व्यक्ति को एनी अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड 2020 से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका आंसर है C N Rao. C N Rao को एनी अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड 2020 से सम्मानित करने की घोषणा की गई। अगला प्रश्न देखते हैं। 27 मई 2021 को किस राज्य में स्मार्ट किचन योजना को शुरू करने की घोषणा की?
स्मार्ट किचन योजना शुरू करने की घोषणा 27 मई 2021 को किस राज्य ने की? तो दोस्तों ये की है केरल ने। और इस योजना के तहत क्या है? तो स्मार्ट किचन योजना के तहत राज्य की महिलाओं को रसोई घर के नवीनीकरण के लिए ऋण दिया जाएगा। किस्त योजनाओं में कम ब्याज दर प्राप्त करेंगे तथा ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। योजना महिलाओं के घरेलू काम और कारोबार को कम करने का प्रयास भी करेगी। दोस्तों वर्तमान में केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन और केरल के राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रतिवर्ष वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया जाता है? तो दोस्तों वर्ल्ड हंगर डे मनाया जाता है 28 मई को, प्रतिवर्ष पूरी दुनिया में मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है तो देखते हैं। दुनिया भर में हर साल 28 मई को वर्ल्ड हंगर डे मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य विश्व के सभी देशों को भूखमरी से आज़ाद करवाना और भूखमरी से ग्रस्त लोगों के प्रति जागरूकता बढ़ाना है। 2011 से वर्ल्ड हंगर डे मनाने की शुरुआत हुई थी। यानी कि आपसे पूछा जाए कि पहली बार वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया गया, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पहली बार वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया गया, तो पहली बार मनाया गया था 2011 में। और 2021 की जो वर्ल्ड हंगर डे की जो थीम है वह क्या है? Access ends hunger. Access ends hunger, ये जो है 2021 की वर्ल्ड हंगर डे की थीम है। ठीक है, इसको ध्यान रखना, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। 26 मई 2021 को फ्रांस में स्थित दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम यानी कि लोअर म्यूजियम, दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम है लोअर म्यूजियम, ध्यान रखिएगा कि पहली महिला अध्यक्ष और निर्देशक किसे बनाया गया। मतलब लोअर म्यूजियम की पहली महिला अध्यक्ष और निर्देशक दोनों एक व्यक्ति को बनाया गया, वह किसे बनाया गया? तो वह बनाया गया लॉरेंस देस कार्ट को। साइड में इसका फोटो दिख रहा है, ये देखिए, <coughs> सॉरी, लॉरेंस देस कार्ट। तो इनको दुनिया की सबसे बड़े म्यूजियम लोअर म्यूजियम का अध्यक्ष और निर्देशक बनाया गया। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। 26 मई 2021 को अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन बाइडेन ने संयुक्त राज्य अमेरिका और विदेश वाणिज्यिक सेवा के महानिदेशक के रूप में किस भारतीय मूल के व्यक्ति को नामित किया? मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका और विदेश वाणिज्यिक सेवा के जो महानिदेशक है उसके पद पर किस भारतीय व्यक्ति को नामित किया? तो उन्होंने नामित किया अरुण वेंकटरमन को। और ये इनकी फ़ोटो दिख रही है आपको, ठीक है, यानी कि किसको नामित किया? अरुण वेंकटरमन को। अगला प्रश्न देखते हैं। धन्यवाद दोस्तों हमारी बाहुबली क्लास में आने के लिए, जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि दोस्तों इस क्लास में मैं आपसे कोई लपेटता नहीं हूँ, बिल्कुल जेन्युअल जो चीज़ें हैं वही मैं आपको बताता हूँ। तो आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होते हैं, कल वापस मिलते हैं सेम टाइम सेम चैनल पर। धन्यवाद, जय श्री राम, टाटा, बाय बाय।